दुमका जिले में पिछले एक सप्ताह में कोरोना संक्रमण के 127 से अधिक नए मामले मिले हैं, जिनमें सैंतालीस मामले एक दिन में आए हैं। वहीं कोरोना संक्रमण से बचाव को सुनिश्चित करने के लिए घर-घर जाकर भी टीके लगाए जा रहे हैं, ताकि एक भी व्यक्ति वैक्सीन की कवच से वंचित न रहे।
आज मेरे ही गाँव में मेरे ही द्वार पर कैंप लगाया गया है। ग्यारह हो चुका है और सभी को बहुत ही सुविधा मिल रही है।
जाके वैक्सीनेशन कर रहे हैं। यदि वो लेने के इच्छुक हैं वो आदमी तो वहाँ वहाँ जिस जगह में भी बोल रहे हैं गाँव के अगल बगल में वहाँ जाके हम लोग कर रहे हैं।
जा करके कर, करने के लिए अभी अगले टोला जा रहे हैं जहाँ हम लोग कार्यक्रम को बढ़ाते हुए।
स्वास्थ्य कर्मी संगीता शर्मा बताती हैं कि अब भी ग्रामीण क्षेत्र में ऐसे भी लोग हैं जो टीका नहीं लगवाना चाहते हैं। उन्हें समझा बुझाकर या फिर कल्याणकारी योजनाओं के लाभ से वंचित हो जाने या भय दिखाकर टीका लगाना पड़ रहा है।
सबको तो राशन चाहिए होता है ना तो बस वही बोलते हैं ज़्यादातर तो उसी में ये हो जाते हैं कि हाँ लेना पड़ेगा नहीं तो राशन बंद हो जाएगा।
इधर स्वास्थ्य विभाग की ओर से घर-घर जाकर टीका लगाने की मुहिम का सकारात्मक नतीजा दिख रहा है। टीकाकरण की रफ्तार तेजी से बढ़ रही है।
सब कोई ले रहा है और फ़ायदा ये हो रहा है जो काम करने जाता है बाहर बाहर उसके लिए बहुत अच्छा है ये। और बीमारी से बचने के लिए सब कोई अपना अपना सुविधा बना रहे सुविधा कवच बना रहे हैं।
ক্ষতি নাই নিয়ে সামনে পান ভিড় নেই।
कोरोना के तीसरे लहर के बीच स्वास्थ्य विभाग अब उन लोगों की तलाश कर रही है जो तमाम प्रशासनिक प्रयासों के बावजूद अब तक टीका केंद्र नहीं पहुँचे थे, जिससे सुरक्षा कवच का दायरा बढ़ाया जा सके। दुमका से आर के नीरज की रिपोर्ट।